अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाने जा रहे हैं Dal methi, जो इज़िली बहुत अच्छे से बनकर तैयार होती है और बहुत टेस्टी भी होती है। ये हमने ले ली है मेथी और पालक 250 ग्राम और 250 ग्राम ही ली है काली दाल, जो 10 मिनट धोकर भिगो दी थी। मेथी और पालक भी बहुत अच्छे से धोकर काट लिए। अब इसमें डालेंगे हाफ़ टी स्पून नमक, हाफ़ टी स्पून हल्दी और हाफ़ टी स्पून मिर्च पाउडर। अब इसमें डालेंगे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, लहसुन अदरक का पेस्ट वन टीस्पून, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च और एक छोटा अदरक का बारीक कटा हुआ टुकड़ा टुकड़ा। और इनको अच्छे से मिक्स कर दें। फिर इसमें ये पालक और मेथी डाल दें। और गैस की फ्लेम पर, फुल फ्लेम पर रख दें और इनको अच्छे से मिक्स कर दें। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, लाइक शेयर भी ज़रूर कर दें। इसमें तीन से चार चम्मच पानी डाल दें और कुछ मेथी अपना पानी छोड़ती है बहुत कुछ, तो जिसमें ये दाल आराम से गल जाएगी। थोड़ी देर इसको ढक के रख दें और फिर इनको अच्छे से मिक्स करने के बाद तीन सीटी लगा दें। तीन सीटी के बाद ये ऐसे देखिएगा कितनी अच्छी बेहतरीन बनकर तैयार हुई है। अब हम इसमें लगाएंगे तड़का। इसके लिए हमने तीन बड़े चम्मच मस्टर्ड ऑयल ले लिया है, जो अच्छे से गर्म करने के बाद इसमें दो सूखी लाल मिर्च के टुकड़े डाल दें और जब ये अच्छे से गर्म हो जाए तब इसमें वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर ज़ीरा और वन पिंच हल्दी हींग डाल दें। और जब ज़ीरा अच्छे से चटक जाए और कलर चेंज हो जाए तब इसका, इसको कुकर में डाल दें और अच्छे से मिक्स कर दें। ये देखिएगा कितनी अच्छी बेहतरीन मिनटों में बनने वाली दाल मेथी और बहुत टेस्टी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। अल्लाह हाफिज़।